नमस्कार, मैं आपकी होस्ट विभा आज आपके लिए स्पेशल तड़के वाली moong dal की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसका टेस्ट बिल्कुल ढाबा और रेस्टोरेंट में मिलने वाली moong dal की तरह से होगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, साथ ही कीजिए मेरे चैनल Vibha's Swad Rasoi को सब्सक्राइब। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। moong dal tadka बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप दाल ली है। आधा कप को हमने ऊपर तक भरा है, मतलब आधे कप से थोड़ी ज़्यादा दाल हमने ली हुई है, पर आप अपने अकॉर्डिंग जितनी आपको बनानी है उतनी बना सकते हैं। और इसे सबसे पहले हम हल्दी और नमक के साथ में बॉईल करेंगे। बस इतनी चीज़ें डाल के नॉर्मल दाल की तरह ही इसे बॉईल करना है। दाल में हम इसका फोर टाइम्स पानी डाल के बॉईल करेंगे। इतना गाढ़ा और पतला रखना है या आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इसके साथ में हमने लिया है दो टमाटर, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और ये पाँच छः लहसुन की कलियाँ हैं। अगर छोटी कलियाँ हैं तो आपको आठ से दस लेनी होंगी। लहसुन इसमें बहुत अच्छा लगता है। और इन सभी चारों चीज़ों को हम पहले बारीक पीस लेंगे, इसका पेस्ट बना लेंगे। और इसमें तड़का लगाने के लिए हम जीरा, लाल मिर्च साबुत, एक बड़े साइज़ का प्याज और करी पत्ते काफ़ी सारे यूज करेंगे। करी पत्ता ना हो तो आप कसूरी मेथी यूज कर सकते हैं या फिर इसे स्किप कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी नहीं है, पर इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो सबसे पहले हम दाल को बॉईल करने रख देते हैं। यहाँ देखिए कुकर में मैंने दाल को अच्छे से धो करके डाल दिया है। इसमें हल्दी और नमक डाला है। दाल का फोर टाइम्स हमने इसमें पानी डाल दिया है। इसका ढक्कन बंद करेंगे और विसिल लगाएंगे दाल के बिल्कुल सॉफ्ट होने तक। तो चार से पाँच विसिल हम इसमें आने देंगे आराम से मीडियम फ्लेम पे, ताकि अच्छे से पक जाए। तो इसे हम बंद कर देते हैं और अच्छे से पक जाने देते हैं बिल्कुल सॉफ्ट होने तक। और यहाँ देखिए मैंने ये प्योरी बना के तैयार कर ली है। टमाटर, मिर्च, अदरक और लहसुन की। प्याज को बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया है। मिर्च को ऐसे तीन चार टुकड़ों में तोड़ लिया और थोड़ी सी लाल मिर्च भी हमने यहाँ पे ली है। वैसे मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो लाल मिर्च अगर कम तीखा पसंद है तो थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च भी ले सकते हैं, ताकि आप में दाल का कलर भी बहुत अच्छा आए। और यहाँ देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है, चार विसिल आ गई हैं इसमें मीडियम फ्लेम पे। तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसका प्रेशर अपने आप निकलने देंगे। तब तक हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तो कढ़ाई में हमने दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला है। तड़का लगाने के लिए हम मस्टर्ड ऑयल ही यूज करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तेल गर्म हो गया था तो हमने इसमें डाल दिया जीरा, उसके साथ करी पत्ता डाला है और साथ ही हम प्याज भी डाल देंगे। तो ये प्याज हमने बारीक कटा हुआ इसमें डाल दिया है। अब प्याज को अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेंगे।
तो इस तरह से चलाते हुए अभी फ्लेम आप चाहें तो हाई रख सकते हैं। तो हम प्याज को भून लेंगे, साथ में हम लाल मिर्च भी डाल देंगे जो हमने बड़े टुकड़ों में तोड़ ली थी। इससे दाल में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, इसलिए ये लाल मिर्च इसमें ज़रूर यूज करें। तो इसे थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं हम। उसके बाद हम इसमें टमाटर की प्योरी ऐड करेंगे। करी पत्ता की जगह आप कसूरी मेथी यूज कर सकते हैं, थोड़ी सी धनिया भी यहाँ पर डाल सकते हैं। बाद में तो हम गार्निशिंग के लिए डालेंगे ही। तो यहाँ देखिए प्याज अच्छे से भुन चुकी है। तो इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे ये टमाटर, अदरक, लहसुन और मिर्च की प्योरी और इसे डाल करके बिल्कुल अच्छे से हमें भूनना है। तो अभी सबसे पहले हम इसको कवर कर देंगे थोड़ी देर के लिए मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए, और उसके बाद हम इसको खोलकर भूनेंगे। कवर करने से क्या होगा, ये अच्छे से पक भी जाएगा और थोड़ा-थोड़ा सा भुन जाएंगे टमाटर। फिर हम इसे ओपन करके खोल के अच्छे से भून लेंगे। तो इसे मैंने कर दिया है कवर। ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं, टमाटर से थोड़ा-थोड़ा सा, उम, तेल अलग होने लग गया है। तो अब हम इसे खुला रखेंगे और टमाटर को बिल्कुल अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल बिल्कुल अच्छे से अलग ना होने लग जाए। जब मसाला अच्छा भुना है तो दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो हम टमाटर को बिल्कुल बढ़िया से भून लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं ये मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, हमारा टमाटर अच्छे से भुन गया है, ऑयल रिलीज हो रहा है इसमें से, साइड्स में से आप देख सकते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दी है। आप कोई भी मिर्च डाल सकते हैं, अगर तीखा अच्छा पसंद करते हैं तो सिंपल लाल मिर्च डाल दीजिए आप। और अब हम इसमें दाल डाल देते हैं। कुकर खुल गया था और बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी की दाल ये बनके तैयार हुई है। अगर आपको ये थिक लग रही हो थोड़ी सी तो आप इसमें थोड़ा सा उबाल कर पानी पहले ही मिक्स कर लें, बाद में इसमें पानी ना डालें। तो यहाँ देखिए फ्लेम हमने मीडियम रखा है, दाल डाल दी है पूरी। अभी से इसका कलर कितना बढ़िया दिख रहा है। इसे कवर कर देंगे, एक बार इसे अच्छे से बॉईल हो जाने देंगे। तो यहाँ देखिए कितने अच्छे से बॉईल हो रही है दाल। तो इसका मतलब यह हमारी दाल सर्व करने के लिए बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती या फिर कसूरी मेथी डाल देंगे क्रश करके। तो मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी डाल दी है, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। फ्रेश धनिया है तो वो डाल दीजिए, गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और पाँच मिनट के लिए इसे सेट होने को छोड़ दीजिए। और ये देखिए थोड़ा टाइम हो चुका है, बिल्कुल अच्छे से ये दाल सेट हो गई है। तो हम इसे फटाफट गर्मा-गर्म सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं।
और यहाँ देखिए मैंने इसको एक बाउल में निकाल लिया है सर्व करने के लिए। और कितनी अच्छी दिख रही है ना, इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इस दाल के साथ में आपको किसी भी तरह की सब्जी और चटनी की ज़रूरत ही महसूस नहीं होगी। बिल्कुल बढ़िया लगने वाली है ये। जीरा राइस के साथ में खाइए या रोटी के साथ में खाइए, बिल्कुल अच्छी लगेगी। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी भी है, थोड़ी सी थिक दाल रहती है, थोड़ी गाढ़ी रहती है तो ज़्यादा अच्छी रहती है। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना होता है। तो बस इसी तरह से एक बार ये दाल की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। और पसंद आए तो इसे शेयर भी ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। Till then bye bye, have a nice day.